हेलो दोस्तों, आप सभी को Uma Ki Rasoi में स्वागत है फ्रेंड। आज बनाएँगे बिगर खोआ, बिगर घी के बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई, जिसको भी मिठाई खाना पसंद है और उनके लिए डॉक्टर ने मना कर रखी है घी और खोआ खाने से, तो घबराने की कोई बात नहीं है। आज हम ऐसी आप सभी के साथ मिठाई की रेसिपी शेयर करेंगे जो आप इसको बहुत इंजॉय कर सकते हो इस दिवाली पे। तो फटाफट से बनाएँगे। एक कटोरी बेसन लिया है। बेसन को सबसे पहले हमें बेसन को छान लेना है। बेसन छानने से ये होता है जो भी बेसन के अंदर जैसे बाल हो जाते हैं, मिट्टी कंकड़ होंगे तो वो इस तरीके से छन्नी के में ही रह जाएँगे। आप कोई सा ही बेसन का इस्तेमाल कर सकते हो। दो तरीके के बेसन आते हैं, एक तो बारीक वाला और एक मोटा वाला। तो हमने बारीक वाला का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो मोटे से भी ये रेसिपी बना के तैयार कर सकते हो। आप क्या करेंगे, जिस कटोरी से हमने बेसन लिया था उसी कटोरी से लेंगे हम दूध, और दूध को इसमें डाल देना है। और दूध डालने के बाद थोड़ा सा दूध हमने बचा लिया है। अब दूध को हमें इसमें इस तरीके से घोल लेना है। दूध आपके पास अगर थोड़ा सा गुनगुना हो तो वो भी ले सकते हो, अगर ठंडा हो तो वो भी ले सकते हो। जैसे आपके पास दूध हो उसका इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। तो हमें क्या करेंगे, दूध और बेसन को बढ़िया से घोल लेना है। और अब आप सोच रहे होंगे कि दूध और बेसन घोलने से कौन सी मिठाई बनती है। हाँ दोस्तों, इतनी बढ़िया मिठाई बन के तैयार हो जाती है, खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। और जिसको भी खिलाओगे ना तो पूछेगा ज़रूर आपसे कि आपने ये किस तरीके से बनाई है, और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो हमें क्या करेंगे, इस तरीके से ये पतला सा घोल बना के हमें तैयार कर लेना है। आप लोग देख सकते हो इस तरीके का घोल होना चाहिए। तो घोल को क्या करेंगे, हम रख देंगे इसको साइड में। ये हमने साइड में रख दिया है। साइड में रखने के बाद क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार लेंगे और मिक्सी के जार में क्या करेंगे, एक कटोरी भर के हम लेंगे चीनी। हाँ दोस्तों, एक कटोरी भर के हम चीनी लेंगे। जैसे आप सभी को मिठाई खाना मतलब ज़्यादा मिठाई में मीठा पसंद है तो आप चीनी का इस्तेमाल इसमें बढ़ा सकते हो, मतलब चीनी की क्वालिटी बढ़ा सकते हो। और फिर क्या करेंगे, फिर लेंगे हम 10 से 12, ये ले लिया हमने बादाम। और 10 से 12 के बादाम के बाद लिया हमने कच्ची वाली मूंगफली का इसमें इस्तेमाल किया है। आप लोग देख सकते हो ये एक मुट्ठी के करीब कच्ची वाली मूंगफली है। अब इसमें आप इलायची भी डाल सकते हो, दो इसमें इलायची का भी फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, तो मैं तो इलायची का पाउडर डालूँगी। इसको पीस लेना है। फिर गैस पे रखा हमने फ्राई पैन, और मैंने बोला था ना मात्र एक चम्मच घी में हम ये मिठाई बना के तैयार करेंगे।
तो गैस पर रखा हमने फ्राई पैन और फ्राई पैन में क्या किया है, हमने डाला एक चम्मच के करीब ही देसी घी डालना है इसमें। और एक चम्मच देसी घी डालने के बाद क्या करेंगे, जो हमने बेसन को दूध में घोल के रखा था उसको इसमें डाल देंगे। और डालने के बाद क्या करेंगे, इसको धीमी धीमी आंच पे हमें पकाना होता है। आप लोग वैसी कढ़ाई में इसको नहीं बनाएं, नॉन स्टिक की कढ़ाई में लें, क्योंकि बेसन चिपक जाता है। इस बात का आप लोग ज़रूर ध्यान रखें। अब बेसन थोड़ा बहुत तो चिपकेगा, उससे आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब इस तरीके से हम इसको पकाना होता है और ये पकने में कम से कम 10 से 12 मिनट लगते हैं और बहुत अच्छे से पक जाता है। जैसे जैसे ये पकना शुरू होगा वैसे वैसे ये गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो, आप लोग सोच रहे होगे ये चिपक गया है, मगर नहीं, ये इसी तरीके से पकता जाता है और गाढ़ा होता जाता है। इस तरीके से आप लोग मिठाई बनाओगे ना, बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी खाने में। तो फटाफट से हमें इस प्रोसेस को कर लेना है, छोड़ना नहीं है। और गैस को रखेंगे हम लो टू मीडियम ही रखना है हमें, हाई नहीं करेंगे क्योंकि बेसन हमारा जल जाएगा। इसलिए अब क्या करेंगे, अब हम इसको इस तरीके से एक उसकी पलटे की हेल्प से इसको इस तरीके से छुड़ाएंगे, जिससे क्या है नीचे जो बेसन है वो जलेगा नहीं। इस प्रोसेस करने से आप लोग देख सकते हो ये गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। तो इसी तरीके से हमें पूरे बेसन को इसमें पकाना होता है। और ये इतनी स्वादिष्ट मिठाई लगती है दोस्तों, ये मतलब थोड़ा सा इसको दिक्कत आती है ये चलाने में, मगर ये बन के तैयार होती है ना तो एकदम मुंह में घुल जाने वाली और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। अब देखो इस तरीके से मैंने ये सारे को छुड़ा लिया है और छुड़ाने के बाद आप लोग देख सकते हो ये मतलब गाढ़ी होना शुरू हो जाती है, क्योंकि बेसन है तो बेसन तो चिपकता है। तो इस तरीके से हम क्या करेंगे, इसको इस तरीके से ही हमें कर उस पलटे की मदद से चलाते हुए बढ़िया से भून लेना है बेसन को। अब बेसन को हमें ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, इसको हो गए आठ से नौ मिनट के करीब हो चुके हैं। तो जैसे जैसे हम इसको भूनेंगे वैसे वैसे एकदम भुरभुरा सा होना शुरू हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो ये काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका है। तो ये मिठाई की एक बात ये होती है दोस्तों, जितनी ये भूनते हैं ना उतनी हमारी मिठाई बहुत अच्छे से स्वादिष्ट बन के तैयार होती है। इस प्रोसेस को करने में टाइम तो लगता है, टाइम लगता है और मेहनत भी लगती है, तो उसी से क्या है मिठाई बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसी तरीके से हमें इसको बढ़िया से भून लेना है।
लगातार चलाते हुए भूनेंगे, रोकेंगे बिल्कुल नहीं, रोक देंगे तो नीचे से बेसन चिपक जाएगा और जल जाएगा, मिठाई का टेस्ट कड़वा हो जाएगा। तो काफ़ी हद तक हमारा बेसन भुन चुका है, आप लोग देख सकते हो। अभी हमें इसको और भूनना है, बिल्कुल ऐसा ड्राई कर देना है, एकदम भुरभुरा सा कर लेंगे हम इसको। लगातार ही चलाते हुए भूनेंगे। अब देखो काफ़ी हद तक ये हमारा ड्राई हो चुका है। और ड्राई होने के बाद में आप लोग देख सकते हो बेसन का जो कलर है वो भी काफ़ी हद तक चेंज हो गया है, गोल्डन जैसे दिखाई देना शुरू हो चुका है। तो इसी तरीके से हमें ये बेसन को भून लेना है। अब बेसन हमारा बहुत हद तक भुन गया है, तो आप देख सकते हो इस तरीके का हमें बेसन चाहिए होता है। ये देखो बहुत बढ़िया से भुन गया है ना, और बहुत जब भुन जाता है ना बेसन तो इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है, एकदम सौंधी सौंधी सी। अब ये बेसन को हमें बढ़िया से भून लेना है। भूनने के बाद क्या करेंगे, अब इसको कर देंगे हम ऑफ गैस को। गैस को कर देते हैं ऑफ। और ऑफ़ करने के बाद क्या करेंगे, इसी तरीके से हम इसको ठंडा करेंगे। इसी फ्राई पैन में हमें थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, हल्का सा ही ठंडा करेंगे, पूरी तरीके से हमें इसको नहीं ठंडा करना। आप लोग देख सकते हो बहुत बढ़िया से भुन चुका है बेसन। तो अब क्या करेंगे, जो चीनी और जो बादाम इनका हमने जो पाउडर बना के रखा था मिक्सी के जार में, तो उसको इसमें डाल देंगे। हमने ना तो कोई चीनी का वो सॉरी ना तो हमने खोए का इस्तेमाल किया है, ना हमने इसमें ज़्यादा घी का इस्तेमाल किया है और ना हमने चाशनी इसमें डाली है। और इस तरीके से मिठाई बनाना, आपकी मिठाई बहुत ही अच्छी बन के तैयार होगी। और इस टाइम क्या करो, गैस को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद क्या होता है, थोड़ा थोड़ा ही हमें इसको ऑन करना है, मतलब हाई फ्लेम नहीं करनी, मतलब नॉर्मल रखना है इसको। और नॉर्मल रखने के बाद क्या करेंगे, एक से दो मिनट ही इसको हमें हल्का सा गर्म करना होता है। एक से दो मिनट के बाद क्या करेंगे, फिर गैस को कर देना है ऑफ। ऑफ करने के बाद ये देखो फाइनली ये मिठाई बनके हो गई है कंप्लीट। आप अब इसको क्या करें, अब इसको फटाफट से हमें इसको जमा लेना है। और बहुत ही अच्छी मिठाई बनती है, एकदम दानेदार और मुँह में घुल जाती है जाती और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। और एक चम्मच घी डाला है तो उसका घी का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है।
अगर आप लोग घी खाना ज़्यादा पसंद करते हो तो आप इसमें घी भी ऐड कर सकते हो इस टाइम, एक चम्मच और, जिससे क्या होगा, घी से हमारी जो मिठाई है उसके ऊपर शाइनिंग आ जाएगी। तो फटाफट से एक काम कर लेंगे, इस तरीके की कोई छोटी वाली प्लेट हो या आपके पास बड़ी वाली प्लेट हो, जैसी भी हो, आप वो प्लेट ले लेनी है और इसको देसी घी से बढ़िया से ग्रीस कर देना है, जिससे क्या होगा, हमारी मिठाई चिपकेगी नहीं। अब ये बढ़िया से हमने ग्रीस कर दिया है। ग्रीस करने के बाद क्या करेंगे, ये लिया हमने कुछ पिस्ता पिस्ता की कतरन ली है, जिसको क्या करेंगे, थाली में इस तरीके से नीचे डाल देंगे, जिससे क्या है, मिठाई जो है ना बिल्कुल मार्केट जैसे बन के तैयार होगी। अब जो हमने जो बेसन का मिठाई बना के तैयार करी थी उसको इस प्लेट में रख देंगे और रखने के बाद क्या करेंगे, इस करछू की मदद से इसको फैला देते हैं। आप लोग देख सकते हो बहुत अच्छे से ये प्रोसेस हमें थोड़ा सा गरम गरम में ही करना है और बढ़िया से हमारी ये फैल चुकी है। और फैल चुकने के बाद क्या करेंगे, हम इसको 10 मिनट के करीब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। तो 10 मिनट हो चुके हैं। 10 मिनट के बाद हम इसको क्या करेंगे, मन चाहे शेप में इसको काट के तैयार करेंगे। आप लोग देख सकते हो, मैं तो जैसे मिठाई मिलती है ना मार्केट में, उसी तरीके से हम इसको काट के तैयार करेंगे। और फटाफट से कट भी जाती है, ज़्यादा टाइम बिल्कुल नहीं लगता। एकदम दानेदार और जूसी मिठाई बन के तैयार होगी। तो इस दिवाली पर आप लोग ये मिठाई बनाकर ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो फटाफट से क्या करेंगे, इसको दूसरे बर्तन में हम निकाल लेते हैं। ये क्या किया है हमने, दूसरे बर्तन में इसको निकाल के तैयार कर लिया है। आप लोग देख सकते हो कितनी प्यारी और कितनी मज़ेदार हमारी मिठाई बन के तैयार हुई है बेसन की। और ना तो हमने खोए का इस्तेमाल किया, ना साथ चाशनी बनाई, और इसी तरीके से हमने सिंपल तरीके से मिठाई बना के तैयार करी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो मैं आप सभी को हो तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितनी अच्छी और कितनी स्वादिष्ट मिठाई बन के तैयार हुई है। अगर आप सभी को मेरी आज की रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ नीचे लाइक का बटन है, आप लोग लाइक कर सकते हो।